तो स्वागत है आप सभी का Sports Hour पर, मैं हूं आपके साथ रोहित। मेरे पीछे एक तस्वीर आप देख रहे हैं, इस तस्वीर की एक बेहद दिलचस्प कहानी है क्योंकि लाइव मैच के दौरान बेईमानी हो गई। जी हां, ये आरोप एक टीम की तरफ से लगाए जा रहे हैं और पूरी खबर आप देखेंगे, तस्वीरों को देखेंगे और उसके बाद जो मैं बताऊंगा उसको समझेंगे तो निश्चित तौर पर भी आप एक फैसला कर पाएंगे। वो फैसला जो भी होगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेकिन खबर जो है वो है श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले से। बांग्लादेश ने शानदार तरीके से इस मुकाबले में जीत दर्ज कर ली, लेकिन विवाद खूब हुआ। दरअसल श्रीलंका और बांग्लादेश जब जब आमने सामने होते हैं कोई ना कोई विवाद होता ही है। अब ऐसे में अब की हुआ यूं कि बांग्लादेश के बल्लेबाज को मैदानी अंपायर ने out दे दिया। अब मैदानी अंपायर ने out दिया तो बांग्लादेश के बल्लेबाज ने रिव्यू ले लिया। रिव्यू जब लिया तो थर्ड अंपायर ने not out दे दिया। Not out चलिए दे देते, कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन जो स्निकोमीटर था उसमें साफ नजर आ रहा था कि गेंद छूकर गई है बल्ले को और स्पाइक्स नजर आ रहे थे। इसके अलावा जब आप ओरिजिनल वीडियो सुनेंगे तो आवाज भी आ रही है गेंद टच होने की बल्ले में। अब यह तस्वीर आप देखिए, इस तस्वीर को देखने के बाद आपको क्या लग रहा है? नियम के अनुसार आपको पता है कि अगर बल्ले के पास से गेंद गुजर रही है और स्निकोमीटर पर लाइन खिंच जा रही है तो बल्लेबाज out करार दिया जाता है। हालांकि थर्ड अंपायर ने out नहीं दिया, मतलब इसी के बाद बवाल मच गया। अब पूरा मामला आपको बता देते हैं कि बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच खेले गए टी ट्वेंटी मैच में भारी बवाल हुआ। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला सिलहट cricket स्टेडियम में खेला गया। मैच में श्रीलंका की टीम ने बहुत अच्छी, बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। इसके बाद जब बांग्लादेश की टीम रन चेस करने के लिए उतरी तो बांग्लादेश की टीम ने पहले तीन ओवर में अच्छी शुरुआत की, अट्ठाईस रन जोड़ लिए दोनों ओपनर ने। वहीं श्रीलंका के लिए जब बिनुरा फर्नांडो ने चौथा ओवर थामा तो उन्होंने पहली ही गेंद पर सौम्य सरकार को out कर दिया। बिनुरा फर्नांडो की गेंद सौम्य के बैट का अंदरूनी किराना लेते हुए विकेटकीपर के दस्तानों में जाकर चली गई। अपील के बाद मैदानी अंपायर ने बल्लेबाज को out भी करार दे दिया, लेकिन सौम्य सरकार ने इसी बीच DRS ले लिया। DRS के वीडियो रिप्ले में स्निकोमीटर पर यह साफ दिख रहा था कि गेंद बैट का एज लेकर विकेटकीपर तक पहुंची है। यह तस्वीर वही है जो कि स्निकोमीटर की मैं बात कर रहा था। लेकिन सबसे ज्यादा हैरानी की बात यह हुई कि थर्ड अंपायर मसूदुर रहमान ने सौम्य सरकार को not out दे दिया। इसके बाद फिर मैदान पर भारी बवाल मच गया। अब वो बवाल की तस्वीरें आप देखिए। श्रीलंका के सभी खिलाड़ी अंपायर के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि जब स्निकोमीटर में स्पाइक्स दिख रहे हैं और ये नजर आ रहा है कि बल्ले से गेंद टच होकर गई है तो फिर थर्ड अंपायर ने out क्यों नहीं दिया है, वो not out क्यों कह रहे हैं। और इसी के बाद अब कहा जाने लगा है कि थर्ड अंपायर ने बीच मैच में बेईमानी कर ली और बांग्लादेश के पक्ष में उन्होंने फैसला सुना दिया। हालांकि सौम्य सरकार इस फैसले का भी बहुत ज़्यादा फायदा नहीं उठा सके, आखिरकार वो 26 रन बनाकर out होकर पवेलियन लौट गए। लेकिन इसके बाद बांग्लादेश के बल्लेबाजों ने अच्छी बल्लेबाजी की और आखिरकार जीत दर्ज की। लेकिन जिस तरीके से यह विवाद हुआ है वो इस वक्त सुर्खियों में है। अब ये इस पूरी तस्वीर को देखने के बाद आपको क्या लग रहा था, क्या वाकई में थर्ड अंपायर ने बेईमानी की और not out देने देकर उन्होंने गलती की, ये out था? इस पर अपनी राय जरूर रखिएगा। लेकिन अब मैच की बात कर लेते हैं। मैच में श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी की और श्रीलंका ने ठीक ठाक स्कोर बनाया, एक सौ पैंसठ रन बीस ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर। अविष्का फर्नांडो कुछ खास नहीं कर सके, खाता नहीं खुला। कुशल मेंडिस ने छत्तीस रन किए बाईस गेंदों में, दो चौके और तीन छक्के, जैसे वो खेलते हैं वैसे ही खेलते नजर आए। कमिधु मेंडिस ने सत्ताईस पर सैंतीस किए, तीन चौका और दो छक्का उनके बल्ले से निकला। समर विक्रमा कुछ खास नहीं कर सके, सात रन। असलंका ने अट्ठाईस की चौदह गेंदों में तीन छक्के एक चौके के साथ। वहीं मैथ्यूज, जिन्होंने शानदार तरीके से अब वापसी की है संन्यास के बाद, जिस तरीके से वर्ल्ड कप में लौटे फिर उसके बाद अब खेल रहे हैं टीम के लिए, इक्कीस गेंदों पर बत्तीस रन, चार चौका और कोई छक्का नहीं। सनाका ने अच्छा खासा फिनिश दे दिया, अठारह गेंदों में बीस रन, हालांकि पारी थोड़ा स्लो रही लेकिन एक चौका एक छक्का, इससे टोटल पहुंचा एक सौ पैंसठ रन पांच विकेट के नुकसान पर। अब एक सौ छियासठ रन चाहिए थे बांग्लादेश को और बांग्लादेश का स्कोर कार्ड जो आ, आ, दिखा वो बेहद बेहतरीन रहा। लिट्टन दास और सौम्य सरकार ओपनिंग करने आए। सौम्या ने छब्बीस रन की बाईस गेंदों पर पांच चौके लगाए और इन्हीं सौम्य सरकार को लेकर विवाद हुआ था जब इनके बल्ले में गेंद लगकर विकेटकीपर के दस्तानों में गई, मैदानी अंपायर ने out दिया, सौम्य सरकार ने रिव्यू लिया और थर्ड अंपायर ने not out दे दिया, जबकि स्निकोमीटर में साफ दिख रहा है कि बल्ले से गेंद छूकर गई है और आवाज भी आ रही थी। उन्होंने छब्बीस रन बनाए, लिट्टन दास ने छत्तीस रन किए, लेकिन इसके बाद जिस तरीके से नजमुल हुसैन संतो ने अड़तीस गेंदों पर तिरपन रन, चार चौके दो छक्के, तौहीद हृदय ने पच्चीस गेंदों में बत्तीस रन किए, दो चौके एक छक्के, इसकी बदौलत अट्ठारह दशमलव एक ओवर में दो विकेट गंवाकर बांग्लादेश ने एक सौ सत्तर रन बना दिए। तेईस एक्स्ट्रा भी श्रीलंका की टीम ने दिए, जो कि उसकी हार के सबसे बड़े कारण रहे और इस तरीके से बांग्लादेश ने आठ विकेट से यह मुकाबला जीत लिया। लेकिन हार जीत से इतर इस मुकाबले में सबसे ज्यादा चर्चाएं रही बवाल की। जिस तरीके से बवाल हुआ श्रीलंका के खिलाड़ियों ने देखिए किस तरीके से उन्होंने अंपायर को घेर लिया, अंपायर से बहस करते नजर आए और उन्होंने कहा कि थर्ड अंपायर ऐसा कैसा फैसला दे सकते हैं। बहरहाल इस विवाद में अभी तक तो इतनी ही बातें निकल कर आई, आगे बयानबाजियों का भी दौर शुरू होगा, निश्चित तौर पर बयान होगा और एक बार फिर से जिस तरीके से DRS विवादों में है, सवालों के घेरे में है, उसके बाद देखना होगा कि आगे क्या कुछ फैसला लिया जाता है। लेकिन जिस तरीके से श्रीलंका के खिलाड़ियों ने बहुत सौम्यता दिखाई, not out दिया गया बांग्लादेश के प्लेयर्स को, फिर भी श्रीलंका के खिलाड़ियों ने उस फैसले को मान लिया, कोई बवाल बहुत ज़्यादा नहीं काटा, बहस थोड़ी देर की। लेकिन आप सोचिए अगर बांग्लादेश के खिलाड़ियों की तरफ से बांग्लादेश की टीम के साथ यही होता तो वो क्या रिएक्शन करते, क्योंकि आपको पता है कि बांग्लादेश के खिलाड़ी किस तरीके से बदतमीजी पर उतारू हो जाते हैं, बवाल काट देते हैं, फैंस उनके बवाल कर देते हैं। ये सब बात का विषय है, लेकिन असली तस्वीर एक बार फिर से दिखाएगा जो कि स्निकोमीटर वाली है। उस तस्वीर को देखने के बाद आपको बता दूं कि यही वो तस्वीर है जिस पर पूरा विवाद छोड़ा, not out दिया गया है और स्निकोमीटर पर स्पाइक्स दिख रहे हैं। इस तस्वीर को देखने के बाद आपकी राय क्या है? क्या वाकई में ये out था या फिर not out था? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताइएगा। बाकी स्पोर्ट्स आपको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और वीडियो को वीडियो पर कमेंट करना ना भूलिएगा।